Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। हमने उदा ये चौथा उदाहरण सातवें व्यवहार, सात तारीख के व्यवहार तक हमने किया था। आज नौ तारीख का व्यवहार करेंगे। प्रधानमंत्री राहत कोष में 600 का माल दिया, तो यहाँ पर माल जा रहा है, जाए तो जमा, पर कहाँ जा रहा है? प्रधानमंत्री राहत कोष में, मतलब कि आपने दान किया है, दान धर्मादा, तो दान किया है तो दान क्या एक प्रकार का खर्च कहलाता है, और खर्च का नियम क्या है? खर्च उधार और उपज जमा। तो खर्च उधार मतलब प्रधानमंत्री राहत कोष नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे? दान खाता या तो धर्मादा खाता लिख सकते हैं। तो ऐसे भी लिख सकते हो आप, दान खर्च खाता उधार, या तो आप लिख सकते हो धर्मादा खर्च खाता उधार, इसमें से कुछ भी चलेगा। किताब में धर्मादा लिखा है, आप दान भी लिख सकते हो, इसमें से कोई भी एक। फिर उधार के पैसे उधार कॉलम में कितने रुपए का दान किया है? 600 का, और जमा के पैसे जमा कॉलम में, अरे ये तो उधार ही, इसमें से कोई भी एक उधार। अब दान के रूप में माल गया तो यहाँ पर हम लिखेंगे दान से गया माल खाते का, या तो इसके बदले लिख सकते हैं खरीद खाते का, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। दान से माल गया है तो दान से गया माल लिख सकते हो, चोरी से गया है तो चोरी से गया माल, आग से गया है माल तो आग से गया माल, ये शब्द लिख सकते हैं, या तो उसके बदले लिख सकते हैं खरीद खाते का, क्योंकि जो माल खरीद के लाए थे वो चला गया पर हमने बेचा नहीं है। बिक्री जाए तो जमा लिखना है, माल बेचे तो जमा लिखना है, पर बेचा नहीं है, माल गया है पर किस रूप में गया, दान में गया, चोरी से गया, तो वो शब्द लिखो या तो खरीद खाते का शब्द लिखो। विवरण, प्रधान मंत्री राहत कोष में रुपए छः सौ का माल दिया। अब आगे दस तारीख, दुकान के लिए इलेक्ट्रॉनिक तराजू मशीन खरीदे साढ़े चार सौ। ये तराजू संपत्ति है, पर कैसी संपत्ति? ये लंबे समय तक नहीं चलेगी, कुछ समय के बाद ये संपत्ति टूट जाएगी, व्यर्थ हो जाएगी और इसके बदले नई लेनी पड़ेगी, और जब खराब हो जाएगी या उसकी वैल्यू मतलब कुछ साल के बाद इसकी वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगी, नहीं के बराबर। तो ऐसी संपत्तियों को बोलेंगे डेड स्टॉक। अब जैसे कि ज़मीन है, मकान है, इनको हम कौन सी संपत्ति बोलेंगे? स्थायी संपत्ति। लेकिन सोफा सेट है या तराजू है, इलेक्ट्रॉनिक कांटा है, या फिर फो, मोबाइल फ़ोन है, हेडफोन है, या फिर कैलकुलेटर है, ऐसी स, ये हमारी संपत्ति तो है, पर कैसी संपत्ति है? नष्ट होने वाली, कुछ समय के बाद वो नष्ट हो जाएगी, उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, ऐसी संपत्ति को डेड स्टॉक कहते हैं। तो डेड स्टॉक खरीदा मतलब संपत्ति खरीदा तो आ रहा है, इसको इलेक्ट्रॉनिक तराजू आ रहा है तो इलेक्ट्रॉनिक तराजू शब्द नहीं लिखेंगे, इसके बदले हम क्या लिखेंगे? डेड स्टॉक खर्च। तो डेड स्टॉक डेड स्टॉक संपत्ति वो आ रही है और कोई व्यक्ति का नाम नहीं है, दुकान का नाम नहीं है, मतलब व्यवहार नकद है, तो रोकड़ जा रही है, बराबर? क्योंकि आपने मशीन खरीदा तो रोकड़ जाएगी और जाए तो जमा, और बदले में क्या आ रहा है? मशीन आ रहा है। कौन सा मशीन? तो डेड स्टॉक वाला, क्योंकि ऐसी संपत्ति को क्या बोलेंगे? डेड स्टॉक। तो यहाँ पर लिखेंगे डेड स्टॉक खाता उधार, रोकड़ खाते का। डेड स्टॉक तराजू साढ़े चार सौ का या उधार और रोकड़ जाए तो जमा। क्या लिखेंगे? तो साढ़े चार सौ रुपये का तराजू मशीन खरीदा। आगे श्री बरसाना प्राइवेट लिमिटेड ने शेयर नंग सौ तीस रुपये के भाव से खरीदे, तो यहाँ पर सौ शेयर है, तीस रुपये भाव है, कुल पैसे कितने हुए? तीन हजार। अब आगे दो प्रतिशत दलाली चुकाई और वो भी चेक से चुकाई, तो दलाली चुका दी चेक से <coughs> और दोनों रकम मतलब मतलब ये तीन हजार और दलाली दोनों चेक से चुका दिया। व्यवहार चेक मतलब रोकड़ हो गया, तो चेक जा रहा है, चुकाई मतलब चेक हम दे रहे तो जा रहा है, बदले में क्या आ रहा है? तो बरसाना प्राइवेट लिमिटेड के शेयर, शेयर आ रहे तो वो हमारी संपत्ति है, संपत्ति आए तो उधार, तो हम यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह, बरसाना प्राइवेट लिमिटेड के शेयर खाता उधार, वो आपने शेयर खरीदे और दो प्रतिशत दलाली भी है, तो यहाँ पर गणना तीन, तीन, तीन हज़ार के तो शेयर हुए, अब उसकी दो प्रतिशत दलाली यानी साठ रुपये, तो साठ रुपये दलाली के लगे, कुल पैसे आपको कितने चुकाने, हम लोग खरीदने वाले हैं तो हमने खरीदा तो हम कितना रुपये चुकाएंगे? तीन हज़ार साठ, तो शेयर हमें पड़े तीन हज़ार साठ में, बराबर। और हमने रोकड़ चुकाई, बदले में क्या दिया है? चेक दिया है, तो बैंक से चेक जा रहा है, बैंक खाता, जब भी चेक जाए तो रोकड़ के बदले क्या लिखेंगे? बैंक खाते का। यहाँ पर रोकड़ व्यवहार है, रोकड़ जाए तो जमा, पर चेक हो तब क्या लिखेंगे, बैंक जाए तो जमा, बैंक खाता जमा, क्योंकि पैसे बैंक में से जाएँगे, जाए तो जमा, और बदले में क्या आया तो हमारे पास शेयर आए। विवरण में लिखेंगे दो प्रतिशत दलाली से बरसाना प्राइवेट लिमिटेड के शेयर खरीदे। फिर आगे का व्यवहार अठारह तारीख वाला। केदारनाथ को चार हजार का माल बेचा। देखो व्यक्ति का नाम आया, व्यवहार उधार है, असर किसको होगी, केदारनाथ को। माल बेचा तो वो लेने वाला है, लेने वाला खाता उधार, बेचा तो माल जा रहा है, जाए तो जमा। तो यहाँ पर लिखेंगे केदारनाथ खाता उधार। क्या केदारनाथ लेने वाला इसलिए उधार, क्या ले रहा है, माल ले रहा है, माल के लिए लिखेंगे बिक्री, माल हमारे पास से जा रहा है, जाए तो जमा, बिक्री खाते का चार हजार उधार, चार हजार जमा, जितने पैसे उधार उतने पैसे जमा। विवरण में क्या लिखेंगे, चार हजार का माल केदारनाथ को बेचा, उधार बेचा। फिर निजी उपयोग के लिए पाँच हजार का माल ले गया, निजी शब्द आया तो क्या हो गया, आहरण। आहरण, आहरण खाता क्या लिखते हैं, उधार। यहाँ पर तारीख लिखेंगे पच्चीस, आहरण खाता, आहरण हमेशा उधार और पूंजी हमेशा जमा। आहरण खाता उधार कितने रुपए, तो पाँच सौ रुपये। अब आहरण से रोकड़ जाए तो रोकड़ खाता जमा, माल जाए तो माल क्या लिखेंगे, आहरण से गया माल खाते का, या तो इसके बदले लिख सकते हैं खरीद खाते का, बराबर। विवरण में क्या लिखेंगे, निजी उपयोग में माल ले गए। ठीक है, आज यहाँ तक रहने दीजिए, बाकी के व्यवहार देखेंगे हम कल।